दोस्तों, यह काढ़ा आपके शरीर से Sugar को जड़ से खत्म करने की ताकत रखता है। चाहे आपको Sugar साढ़े तीन सौ हो या साढ़े चार सौ, पहले दिन से ही इसमें आपको ये आराम देना शुरू कर देता है और इसके लगातार पाँच से छह महीने के इस्तेमाल से Sugar शरीर से जड़ से खत्म हो जाता है। नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा आयुर्वेदिक काढ़ा जिसके लगातार पाँच से छह महीने के इस्तेमाल से आपकी डायबिटीज की समस्या जड़ से खत्म हो जाती है। इतना ही नहीं, ये आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम भी करता है। दोस्तों, क्या आपको पता है कि कोरोना वायरस से मरने वालों में सबसे ज्यादा वो लोग हैं जिनको डायबिटीज यानी Sugar की बीमारी थी? क्योंकि जिस भी व्यक्ति को डायबिटीज यानी Sugar की बीमारी होती है, उसकी इम्यूनिटी बहुत कमजोर हो जाती है, जिसके कारण उनका शरीर कोरोना वायरस से नहीं लड़ पाता और वो इंसान कोरोना की वजह से अपना दम तोड़ने लगता है। यह काढ़ा डायबिटीज को तो कंट्रोल करता ही है, लेकिन इसके साथ साथ यह इम्यूनिटी को इतना बढ़ा देता है, इतनी स्ट्रोंग कर देता है कि आपका शरीर वायरस से लड़ने की ताकत पैदा करने लगता है और आपके शरीर पर कोरोना वायरस का कोई असर नहीं होता। इसीलिए मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को हर उस इंसान तक जरूर पहुंचाएं जिसे डायबिटीज है, क्योंकि आज आपका एक शेयर किसी की जिंदगी बचा सकता है, जिसको डायबिटीज है उसकी जिंदगी बचा सकता है। इसलिए आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि अपने जितने भी जानने वाले हैं उनके साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें, क्या पता आपका एक शेयर किसकी जान बचा दे। तो चलिए आइए बढ़ते हैं आगे, जानते हैं काढ़ा कैसे बनाना है। इसके लिए आपने एक स्टील के बर्तन का उपयोग करना है। अगर आपके पास तांबे या पीतल का बर्तन हो तो यह काढ़ा और भी ज्यादा गुणकारी बन जाता है। अब हमने इसमें सबसे पहले एक बड़ा गिलास पानी डालना है, यानी लगभग 300 सौ एमएल। इसके बाद हमने इसके अंदर एक चम्मच मेथी दाना डालना है। मेथी दाना शरीर में नेचुरल तरीके से इंसुलिन बनाता है और शरीर में डायबिटीज के सेल्स को जड़ से खत्म करने की ताकत रखता है। अगर आप मेथी दाने के पानी का इस्तेमाल रोजाना करते हैं तो पाँच से छह महीने में आपका जो डायबिटीज है वो बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाता है। तो इसलिए इस काढ़े के अंदर हमने मेथी दाने का इस्तेमाल किया है और इसके साथ साथ मेथी दाना आपके शरीर की इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इसके बाद हमने इसके अंदर एक चम्मच सौंफ डालनी है। दोस्तों, सौंफ हमारे शरीर के डाइजेशन को ठीक करता है, ये हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है और सौंफ की वजह से हमारे पैनक्रियाज के अंदर इंसुलिन का निर्माण होता है, जो डायबिटीज को कंट्रोल करने में अहम भूमिका निभाता है। अब हमने इसमें थोड़ी सी दालचीनी डालनी है। दालचीनी शरीर की डिटॉक्सिफिकेशन करती है, यह शरीर में इंसुलिन बनाती है। इसका सेवन करने से इम्यूनिटी कई गुना बढ़ जाती है। दोस्तों, ये तीनों चीजें इसके अंदर डालकर हमने काढ़े को उबलने के लिए छोड़ देना है और आपने इसको तब तक उबालना है जब तक पानी आधा न रह जाए, यानी कम से कम जो आपने 300 सौ पानी लिया था जब तक वो 150 सौ ना रह जाए, इसको उबलने दें। तो चलिए दोस्तों, जब तक ये काढ़ा बनता है हम जान लेते हैं कि इस काढ़े के आपके शरीर के ऊपर और क्या क्या फायदे हो सकते हैं। इम्यूनिटी को बढ़ाता है। दोस्तों, जैसा मैंने आपको पहले बताया कि ये काढ़ा आपके शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाता है और कोरोना जैसी महामारी के समय में हर व्यक्ति की इम्यूनिटी स्ट्रोंग होना बेहद जरूरी है। तो इसलिए जरूरी नहीं कि आपको अगर डायबिटीज है तभी आप इस काढ़े का सेवन करें। वैसे भी अगर आप नियमित रूप से इसका इस्तेमाल करते हैं तो आप कोरोना जैसी महामारी से बच सकते हैं। आपके शरीर के अंदर इम्यूनिटी इतनी हद तक बढ़ जाती है कि आपको तरह तरह के जो वायरल इन्फेक्शन होते हैं वो नहीं होते और आप एक निरोगी जीवन व्यतीत कर सकते हैं।
जोड़ों के दर्द को खत्म करे। दोस्तों, जोड़ों में दर्द देखा गया है कि वात रोग की वजह से होता है। वात यानी हवा से बनने वाले रोग। लेकिन जो एक काढ़ा है, ये आपके शरीर के अंदर जितने भी वात के रोग होते हैं, उनको खत्म करता है। आपके जोड़ों के अंदर जो दर्द होता है, उसको खत्म करता है। तो अगर आपको भी जोड़ों के दर्द की समस्या है तो एक बार इस काढ़े का इस्तेमाल लगातार एक सप्ताह तक करके देखें, कितना भी पुराने से पुराने जोड़ों का दर्द हो, अर्थराइटिस हो या किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो, वो जड़ से खत्म हो जाती है। आंखों की रोशनी को बढ़ाता है। दोस्तों, आंखें कुदरत के द्वारा दिया गया एक अनमोल तोहफा है। इसकी कीमत वही इंसान ज्यादा समझता है जिसके पास ये नहीं होती। तो दोस्तों, आप अगर अपनी आंखों की रोशनी बढ़ाना चाहते हैं और लंबे समय तक इस प्रकृति को देखना चाहते हैं, इस प्रकृति के नजारों को देखना चाहते हैं, इनका अनुभव करना चाहते हैं, तो अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाएं और उसमें ये काढ़ा आपकी बहुत मदद कर सकता है, क्योंकि ये काढ़ा आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाता है। डाइजेशन को ठीक करे। दोस्तों, जितना जरूरी हमारे शरीर के लिए डाइजेशन है, उतना जरूरी तो कुछ भी नहीं, क्योंकि जब तक हम जो कुछ खा रहे हैं वो अच्छे से शरीर में हजम नहीं होगा तो उसका कोई फायदा नहीं, वो आपके शरीर में लगेगा ही नहीं। इसलिए शरीर का डाइजेशन ठीक होना हमारे स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा है और हमारे शरीर में खाया पिया लगे उसके लिए भी अच्छा है। तो डाइजेशन को ठीक करने के लिए आप इस काढ़े का सेवन कर सकते हैं। एक सप्ताह में डाइजेशन से रिलेटेड किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपको हो, वो जड़ से खत्म हो जाती है। तो दोस्तों लीजिए, अब हमारा यह काढ़ा बनकर तैयार है। हमने अब गैस बंद करके इसको छान लेना है। आपका डायबिटीज खत्म करने वाला और इम्यूनिटी बढ़ाने वाला काढ़ा पीने के लिए तैयार है। दोस्तों, इसका सेवन आपने सुबह खाली पेट करना है। आप गरम गरम चाय की तरह इसकी चुस्कियां लेकर सेवन करें। अगर ऐसा कोई Sugar का व्यक्ति पांच से छह महीने तक लगातार कर लेता है तो उसकी डायबिटीज की जो समस्या है वो जड़ से खत्म हो जाती है, सिर्फ पांच से छह महीनों के अंदर। और यह एक से दो दिन के अंदर ही डायबिटीज को कंट्रोल भी कर लेता है और इसके साथ साथ ही आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है और ये आपके शरीर के अंदर आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को इतना बढ़ा देता है कि आप कोरोना जैसे रोगों से अपने शरीर का बचाव कर सकते हैं। और जिन लोगों को कोरोना है, अगर वो इसका सेवन करें तो उनके शरीर में ताकत मिलती है कोरोना के वायरसेस से लड़ने के लिए। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। हाथ जोड़कर एक बार फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ, इस वीडियो को व्हाट्सएप के ऊपर, फेसबुक के ऊपर और कहीं भी जहां भी आप इसको शेयर कर सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, क्योंकि आपका एक शेयर।